नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Senani news में। दोस्तों, केंद्र की मोदी सरकार पूर्वोत्तर के सभी राज्यों की राजधानियों को रेल नेटवर्क से जोड़ने के लिए तेज़ी से काम कर रही है। हम लगातार इन प्रोजेक्ट का अपडेट आप तक वीडियो के माध्यम से पहुंचा रहे हैं। इसी क्रम में आज हम आपको बैराबी सैरंग रेल लाइन परियोजना का अपडेट बताने जा रहे हैं। 51.38 किलोमीटर लंबी यह परियोजना Mizoram के अभी तक के एकमात्र रेलवे स्टेशन बैराबी से Mizoram की राजधानी Aizawl को जोड़ेगी। आपको बता दें कि सैरंग Mizoram की राजधानी Aizawl शहर से 20.5 किलोमीटर दूर पड़ता है और Aizawl जिले का ही हिस्सा है। रेल मंत्रालय द्वारा 16 मार्च 2023 को ट्वीट कर बताया गया है कि बैराबी सैरंग रेल प्रोजेक्ट का 87% कार्य पूरा हो चुका है। रेलवे की north east frontier railway division के अंतर्गत आने वाली इस बैराबी सैरंग रेल परियोजना की आधारशिला सत्ता में आने के तुरंत बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नवंबर 2014 में रखी थी। परियोजना वर्ष 2015 में शुरू हुई थी और इसको वर्ष 2018 में पूरा करने का लक्ष्य रखा गया था, लेकिन इस रूट पर पड़ने वाली गहरी घाटियों, पहाड़ी इलाकों, अक्सर होने वाले भूस्खलन, घने जंगल और मानसून की वजह से कर्मचारियों और इंजीनियरों को काम करने के लिए काफ़ी कम समय मिलता है। इसी बीच कोरोना के कारण भी काफ़ी काम प्रभावित हुआ। साथ ही यह परियोजना भौगोलिक रूप से भी काफ़ी दूर है। आप इसका अंदाज़ा इसी से लगा सकते हैं कि मात्र 51.38 किलोमीटर की इस परियोजना में 55 बड़े और 87 छोटे पुल, यानी कुल 142 छोटे बड़े पुल, 9 रेलवे ओवरब्रिज और 12.85 किलोमीटर लंबे हिस्से में 32 सुरंगें बनाई जानी हैं। रेल मंत्रालय के अनुसार 16 मार्च 2023 तक इस रेल लाइन पर 55 बड़े पुलों में से 5 का निर्माण पूरा किया जा चुका है। इसी तरह 87 छोटे पुलों में से 75 का निर्माण पूरा हो चुका है। 9 में से 6 रेलवे ओवरब्रिज का निर्माण भी पूरा हो चुका है। सुरंगों की बात करें तो 12.85 किलोमीटर लंबी सुरंगों में से 12.6 किलोमीटर का कार्य पूरा हो चुका है। यानी इस रूट पर छोटे पुलों और सुरंगों का निर्माण कार्य लगभग पूरा हो चुका है। रेलवे के अनुसार मार्च 2024 तक यह परियोजना पूरी हो जाएगी। शुरुआत में इस परियोजना की लागत 2384 करोड़ रुपए आंकी गई थी, जो कि अब बढ़कर 5021 करोड़ रुपए हो गई है। इस रेल लाइन पर 4 रेलवे स्टेशन होटोकी, कवनपुई, मुअलखंग और सैरंग बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों, आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा comment बॉक्स में लिखें। साथ ही हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें आप तक सबसे पहले उसकी सूचना पहुंचे। जल्द ही इस रेल लाइन पर एक और वीडियो लेकर हम हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।